जय साई राम, नमस्कार। मैं Brij mohan suri आपका स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में और आशा करता हूं कि आप प्रसन्न होंगे। आज का हमारा विषय है कि कैसे पता चलेगा कि परमात्मा हमारे साथ हैं। बहुत अच्छा विषय है। कैसे ज्ञात हो कि हमारे प्रभु, हमारे गुरु, हमारे परमात्मा हमारे अंग संग चल रहे हैं, हमारे साथ हैं। वैसे तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि परमात्मा सदैव अपने भक्तों के साथ होते हैं। एक बहुत अच्छी चंद लाइनें मुझे याद आ गई। प्रभु कहते हैं कि तू मेरे बंदों को माफ करके तो देख, मैं तेरी सारी भूलें माफ ना कर दूं तो कहना। कहते हैं तू मेरे बनाए हुए इंसान को खुश करके तो देख, मैं तुझे खुशियों की भरमार ना दे दूं तो कहना। कहते हैं तू मेरे बनाए हुए बंदों का सहारा बनकर देख, मैं तेरा सहारा ना बन जाऊं तो कहना। परमात्मा अपने भक्त से ये बातें कहते हैं। और परमात्मा कहते हैं कि सुबह जब तू उठा तो मैं तेरी तरफ देख रहा था कि मेरा भक्त उठा है, अभी मेरे पास आएगा, परंतु तू, तू तो ब्रश वगैरह करने में व्यस्त हो गया। मैंने सोचा अभी नहा धोकर आएगा, तू नहीं आया, तू नाश्ता करने में व्यस्त हो गया। मैंने सोचा मैं भी तो इस घर में रहता हूं, मैं भी तो इसके साथ रहता हूं, ये मुझे तो खा-, नाश्ता पूछेगा, परंतु तूने नहीं पूछा। प्रभु कहते हैं मैं तेरी तरफ लगातार देख रहा था कि आज मैं अपने भक्त को आशीर्वाद दे दूं, सुखी रहने का, आगे बढ़ने का। ये मेरे पास आए तो सही, परंतु तू नहीं आया। फिर तू बैग उठाने में व्यस्त था, तो मैंने सोचा अब घर से निकलते वक्त तो जरूर आएगा, परंतु नहीं, तू फिर भी नहीं आया। तूने बैग उठाया और घर से निकल गया। प्रभु कहते हैं कि मैं भी तेरे साथ साथ चल पड़ा। कहते हैं अब मैंने सोचा कि शायद कार में बैठकर ये जब बिल्कुल फ्री होगा तब इसे मेरा ध्यान आएगा, परंतु नहीं, तूने संगीत लगा लिया और गाने सुनने शुरू कर दिए। कहते हैं मैं तेरे कार्यालय साथ ही हो लिया।
प्रभु कहते हैं, अब मैंने सोचा कि जब तू अपनी कुर्सी पर बैठेगा तब मुझे याद करेगा, परंतु नहीं, तूने तब भी मुझे याद नहीं किया। कहते हैं, अरे ओ भले बंदे, मैं तो तुझे देखता रहा, तेरी इंतजार करता रहा, तुझे मैं प्यार करना चाहता था, तुझे मैं कोई आशीष देना चाहता था, परंतु तू पूरा दिन मेरे पास आया ही नहीं, तूने मेरी तरफ देखा ही नहीं। थक हार कर मैंने तेरा निवास छोड़ दिया, परंतु फिर भी मेरा ध्यान तेरी तरफ रहता है, तेरे पल पल की खबर रखता हूं। तो ये है मेरे भगवान, ये हैं आपके प्रभु, ये हैं आपके गुरु। अब कैसे पता चलेगा आपको, कौन से ऐसे लक्षण हैं जिनसे पता चले कि प्रभु हमारे साथ हैं? तो आइए बात करते हैं। आप दुविधा में हैं, दुविधा कोई भी हो सकती है। स्टूडेंट्स को हो सकती है कि वो किस लाइन में जाएं, बिजनेसमैन को हो सकती है कि किस पार्टी को ऑर्डर दें, गृहिणी को हो सकती है कि वह बच्चे के लिए क्या चुने। जब आप ऐसी दुविधा में हों और आप जानना चाहते हैं कि परमात्मा आपके साथ है या नहीं है, तो आप ग्यारह माला परमात्मा की कर लें। अब यहाँ मुझे फ़ोन नहीं करना है कि किस परमात्मा की माला करनी है। जिसे आप मानते हैं, जिस गुरु का ध्यान करते हैं, जिसमें आपकी आस्था है, उसके नाम की ग्यारह माला कर लीजिए। ग्यारह माला मतलब एक सौ आठ मनकों की एक माला, तो ग्यारह बार कर लीजिए। और फिर दो पर्चियों पर जो आपके मन में सवाल आ रहे हैं, यदि तीन आ रहे हैं तीन पर्चियों पर, चार आ रहे हैं चार पर्चियों पर डालकर प्रत्येक पर्ची पर अपने परमात्मा का नाम जरूर लिखिए और कोशिश कीजिए कि पहले ये पर्चियां बना लें और फिर माला का जाप करें। फिर अपने परमात्मा के समक्ष रखकर आंखें बंद कर लीजिए और प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, हम कलयुगी मानव आपकी शरण में हैं। कलयुग हमें अधीर कर रहा है, हम निश्चय नहीं कर पा रहे हैं कि हम क्या करें। हे मेरे भगवान, हे मेरे प्रभु, हे मेरे दाता, आप ही हमें बताना, आप ही हमारा मार्गदर्शन करना। कलयुग ने हम मंद बुद्धि इंसानों की भ्रमित कर दिया है, हमें रास्ता दिखाओ। और फिर आंखें बंद किए हुए उसमें से एक पर्ची उठा लीजिए आपको आपका जवाब मिल चुका है। मानना बहुत ज़रूरी है, यदि मान लें तो। यदि आपने चेक करने के लिए किया कि चलो एक बार फिर करते हैं, फिर करते हैं, कभी भी जवाब सही नहीं निकलेगा। मेरी एक पुस्तक है साईं गीता सार, जिसमें साईं बाबा के मैंने बहुत सारे सवालों के जवाब दिए हैं, जैसे पाठ कैसे करें, परमात्मा को भोग कैसे लगाएं, परमात्मा भोग खाते क्यों नहीं हैं हम उनके सामने करते हैं तो परमात्मा की शक्तियां कैसे प्राप्त होंगी, हमें परमात्मा के दर्शन कैसे होंगे, स्वप्न में परमात्मा के दर्शन कैसे करें। और साथ में मैंने एक प्रश्नावली दी है जिसमें कि ऐसे सवालों के जवाब हम ढूंढ सकते हैं। एक बार एक संत आए हुए थे तो मुझे वो बार बार कह रहे थे, जाओ नारियल लेके आओ, तोड़ें सभी खाएं। मैं सुन नहीं रहा था, हम बातों में मस्त थे, भक्ति भाव की बातें चल रही थी। तभी किसी ने सवाल निकाला, उसमें पुस्तक में से तो सीधा ही आ गया, जाओ नारियल लाओ, फोड़ो और खाओ। तब संत हंस पड़े, अब तो साईं बाबा ने भी कह दिया नारियल लाने को, उठो अब ले आओ। मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको जब आप वो कार्य करेंगे और आपका वो कार्य सफल हो जाएगा, तब आपको पता चलेगा कि परमात्मा आपके साथ हैं। घर से निकलते वक्त आप परमात्मा को याद कीजिए, घर में वापस आते वक्त परमात्मा को याद कीजिए। जो माँ बाप बैठे हैं वो भी आपके परमात्मा के रूप में हैं, उनके दर्शन कीजिए। जब आप माँ को मिलकर जाएंगे तो वो दुआ करेगी कि मेरा बेटा जिस काम के लिए गया है हो जाए और कुशल घर लौट आए। किसी ने फेसबुक पे डाला था कि पता नहीं मेरे लिए कौन दुआ करता है, बार बार समुद्र में गिरता हूँ, लहरें फिर बाहर फेंक देती हैं। यानी दुखी होता हूँ परंतु पता नहीं क्यों बच जाता हूँ हर मुश्किल से। कारण है कि हमारे लिए यदि कोई दुआ कर रहा होता है तो हम बच जाते हैं। जब आप माँ बाप से आशीर्वाद लेकर जाएंगे तो वो दुआ करते रहेंगे आपके पीछे से। आकर फिर उन्हें मिलिए, वो फिर परमात्मा का शुक्रगुजार करेंगे कि हे प्रभु, कृपा है आपकी कि मेरा बेटा वापस आ गया। मेरा कहने का मतलब ये है कि घर से निकलते हुए हमें परमात्मा का पाठ करना चाहिए, वापस आते हुए परमात्मा का पाठ करना चाहिए। जब आप पर्ची निकालेंगे तो आपको पता चलेगा, जब कार्य सिद्ध हो जाएगा कि वाकई में ही परमात्मा आपके साथ है। आप किसी मुश्किल में हैं, परमात्मा का चरणामृत लेकर हाथ में लेकर उसको अभिमंत्रित करके घर में छिड़काव कर दीजिए। जब शक्तियां आपको मिलेंगी तो आपको पता चलेगा कि वाकई में ही परमात्मा आपके साथ हैं। एक प्रयोग और कीजिए, आप घर में जोत जलाइए, रोजाना प्रतिदिन जोत जलाइए। नियम रखिए कि आपने जोत जलानी है। किसी दिन आप भूल जाओगे तो परमात्मा आपको किसी ना किसी रूप में याद करवाएंगे कि जोत जलानी है। तब आपको पता चलेगा कि परमात्मा हैं, आपके साथ हैं। सुबह उठिए, पाठ कीजिए, एक नियम बनाइए इतने बजे पाठ करना है। तो आप देखेंगे कि यदि आप कभी सो रहे हैं तो उतने बजे आपका दरवाजा कोई ना कोई खटका देगा, नोक होगी दरवाजे पर। पूछिए घर में जाकर सभी से, किसी ने नोक की नहीं की, कौन कर गया नोक? वो परमात्मा कर गया नोक। जो लोग सुबह उठते हैं, मैं सुबह तीन बजे उठकर पाठ करता हूं, तो जब कभी रात को लेट सोए, नींद ना खुले, तो मेरा दरवाजा खटक जाता है। ऐसे लगता है जैसे किसी ने नॉक किया। कई बार ऐसे लगा कि मुझे कोई हिला रहा है। तो कौन हिला रहा है? हमारी उपनिषद कहती है, हमारे ग्रंथ कहते हैं कि जब भक्त परमात्मा की भक्ति में लीन हो जाता है तो परमात्मा भी उसके बगैर नहीं रहते। परमात्मा भी ढूंढने लगते हैं कि मेरा भक्त कहाँ है। जब आप परमात्मा की भक्ति में लीन हो जाएंगे तो परमात्मा भी आपको ढूंढेंगे। पहले लक्षण में मैंने आपको बताया कि आपकी पर्ची में बिल्कुल सही जवाब आएगा। दूसरे लक्षण में मैंने आपको बताया कि आप परमात्मा का पाठ करके घर से निकलिए, सभी कार्य सिद्ध होंगे। तीसरे लक्षण में बताया कि पाठ पूजा का नियम बनाइए और देखिए कि कैसे परमात्मा आपको उठाते हैं, कैसे परमात्मा आपको याद दिलाते हैं कि पाठ पूजा का समय हो गया। एक नियम बनाइए कि आपने कुछ दान करना है। जैसे मैं गरीब लोगों को पेंशन देता हूँ, पहली तारीख को हमने पेंशन देनी होती है, अपनी जेब से देते हैं। एक दो बंदे और जुड़ गए हैं मेरे साथ जो दो दो बंदों को पेंशन के पैसे देते हैं। ज़्यादा मैंने किसी से कहा ही नहीं, इसलिए एक बार कहा, दो बंदे जुड़ गए साथ। तो आप देखेंगे कि कभी आपका हाथ बहुत टाइट है, तंग है, तो वो परमात्मा कैसे आपको पैसे भेजते हैं। आज आप पेंशन देंगे, वो दस गुना होकर वापस आएगी आएगी आपके पास।
अगले प्रयोग में देखिए, एक सौ का नोट निकालिए, पूरा पाठ पूजा कीजिए दिल से, जब तक आंखों में नशा ना आ जाए तब तक आप पाठ कीजिए। उस नोट को परमात्मा के चरणों से लगाकर किसी ऐसे व्यक्ति को दीजिए जो वाकई में ही जरूरतमंद हो। तो देखिए, या तो उसी दिन या एक दो दिन में वो सौ का नोट बीस गुना होकर आपके पास वापस आ जाएगा। परमात्मा कहते हैं कि तू यदि अमीर होना चाहता है तो तू मेरी जेब में पैसे डाल। यानी परमात्मा की जेब कौन सी है? परमात्मा की जेब परमात्मा का बैंक या मंदिरों में पड़ी हुई गोलक को मत समझ लेना। परमात्मा की जेब है गरीबों का मुंह, परमात्मा की जेब है गरीबों की जेब, गरीबों की मजबूरियां, गरीबों की आर्थिक तंगी। जब आप उनकी मदद करते हैं, क्या करते हैं? जब आप गरीबों की मदद करते हैं तो परमात्मा की जेब में पैसे इस प्रकार चले जाते हैं, जैसे ये मेरी जेब है, ऐसे इस प्रकार। ऐसे परमात्मा की जेब में जब पैसे जाते हैं तो परमात्मा आपके हो जाते हैं और फिर आप अमीरी की तरफ बढ़ते हैं। तो इससे भी आपको पता चलेगा कि परमात्मा आपके साथ हैं। कभी रात को, रोजाना रात को एक ऐसी धुन लगाइए जो आपको बहुत पसंद है। साथ में कोई ऐसी सुगंध होनी चाहिए जिसे सूंघते ही आपकी भक्ति जाग जाती है। होती है, प्रत्येक व्यक्ति की जिंदगी में होती है। Shirdi जाने वालों की एक Shirdi में जो सुगंध होती है वो सुगंध है, जहां भी सूंघ ले कहते हैं हा हा क्या मजा आ गया। क्यों साईं भक्तों, ठीक कह रहा हूं ना मैं? ऐसी सुगंध, ऐसा भजन ये रात को लगा लीजिए और पहले थोड़ी देर आंखें बंद करके पाठ कीजिए और फिर सुनते सुनते सो जाइए। कुछ ही दिनों में परमात्मा के दर्शन आपको सपने में हो जाएंगे। 101% आपको परमात्मा के दर्शन सपने में हो जाएंगे। ये भी प्रमाण था कि परमात्मा आपके साथ हैं। कभी आपकी दुर्घटना होने लगी हो और आप बच जाएं और उससे पहले या एक दो दिन में कुछ धन की हानि हो, तो तब भी समझ जाइए कि परमात्मा आपके साथ हैं, तभी तो उन्होंने बचा लिया। लेकिन जो पैसे लगने थे वो दूसरी जगह खर्च करवा दिए।
तो ये सारे प्रमाण हैं जिनसे आपको पता चलेगा कि परमात्मा आपके साथ हैं और रहेंगे। भक्तों, परमात्मा सदैव आपके साथ हैं। यदि आप चाहते हैं कि परमात्मा आपके साथ रहें तो अपने निवास पर, जैसे कोई गेस्ट आ जाए, मेहमान आ जाए, तो उसको खाना खिलाते हैं, ऐसे परमात्मा को भोग लगाइए। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो घर में ये तो कहते हैं परमात्मा हमारे साथ रहें, परंतु कभी कुछ भी खाते हैं उनको नहीं पूछते। सुबह दूध का भोग लगाइए, जो खाना बनाते हैं उसका भोग लगाइए, जो बाजार से आता है उसका भोग लगाइए। मेरे निवास पर सभी चीज़ों को भोग लगता है। मैं भोग के सिवाय कुछ खाता नहीं हूँ। शादी में भी जाऊँ तो मैं अपना टिफ़िन लेकर जाता हूँ। मेरी खुद की बेटी की शादी हुई तो मेरा टिफ़िन मेरे साथ था। मैं ये नहीं कहता कि आप ऐसे कीजिए, मेरा कहने का मतलब है कि परमात्मा भी आपके घर में रहते हैं, उनको भी भोग लगाइए, शुद्ध चीज़ों का उनको भी भोग लगाइए। भोग लगाते रहेंगे, पाठ पूजा करते रहेंगे तो परमात्मा आपके घर में जरूर रहेंगे, आपके घर में निवास करेंगे और सदैव आपकी रक्षा करेंगे। ये था आपके सवाल का जवाब। तो अब आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसमें मैं बहुत सारी सामग्री जल्द ही डालने वाला हूँ। बहुत सारा ऐसा कुछ जो अभी तक यूट्यूब में नहीं डला होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यदि ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए। और हाँ, यदि आप मुझसे संपर्क करना चाहते हैं, यदि कोई आपकी समस्या है, यदि आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं, कुछ भी, तो कृपया फ़ोन मत कीजिए। बहुत फ़ोन आते हैं, बहुत सारे, सुनना बहुत मुश्किल हो जाती है। रात को सोए हुए भी मेरे कानों में फ़ोनों की घंटियां बजती रहती हैं। व्हाट्सएप कीजिए, व्हाट्सएप पर अपना सवाल लिखिए, मुझे बहुत मज़ा आएगा आपका जवाब देने में। कई बार 24 से 30 घंटे लग सकते हैं, परंतु जवाब आपको ज़रूर मिलेगा। और यदि बहुत ज़रूरी है तो मुझे पूछिए व्हाट्सएप पर कितने बजे फ़ोन करें, मैं टाइम दे दूंगा आपको। तो अच्छा, अब चलते हैं, फिर मिलेंगे आपसे दोस्तों। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुश रहिए, आबाद रहिए और अपना ध्यान रखिए। जय साई राम, नमस्कार।